हेलो दोस्तों भाई क्या हाल चाले आप सब लोगों के भाई आई होप आप सब बढ़िया होंगे और वेलकम तो माई चैनल आपने अगर लास्ट वीडियो नहीं देखिए तो लास्ट वीडियो भाई देखिया ना लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना जाके क्य तो वह ऐसा है जैसे मूवीज में दिखाया जाता है जैसे राज पिक्चर की शूटिंग भी हो भाई बता रहे हैं मिरको कुछ नहीं बता बाकि हमारे लिए भी सप्राइज ही होएगा देखते हैं चलते हैं और मैं आपको दिखाऊंगा होटल कैसा है रिजॉट कैसा है और तो यार अभी हम रुक रखेते सेवन इलेवन पे और हमने भाई यहां से लिया कॉफी क्या लाते भाई शोबित ने तो खतम भी करती यार बचिये क्या आच्छा रुके वेते थोड़ा सा चलते जलते थक गेते तो अभी हम हम चलते हैं बैक टुदा रूट और दिखाते हैं यहार आपको होटल तो यार हमना भी यहां पर रुके वेते हैं और हमने थोड़ा फोटो शेशन करा है तो आपने एक बरी व्यू देखो यहां का पीछे की तरफ ना पहाड है पूरा का पूरा ना बरफ में घिरा पड़ा है और बाई मजा आ रहा है बहुत ही जादा मजा आ रहा है इस वाली में आई होब कि आप लोगों को भी बहुत मजा रहा है यार यहां के नजारे देख देखके देखो यार बिलकुल स्टेट जा रही है यह रोड तो चलेंगे अभी हम सीधा होटल तो यार फाइनली हमना 20-30 मिनट गाड़ी की ड्राइव के बाद हम लोग पहुंच गए होटल में गाड़ी लगा दिया हमने इदर पार्किंग में और होटल दिखाओ आपको यह देखो यार यह होटल है यहां पर बिलकुल ऐसा तगड़ा सनाटा है ना कि ना बस सजबतारों में आपको डर हमें बहुत जादा लग रहे हैं भाई बतारे कि यह ना हांटेड होटल है और यहां पर आने के बाद बताया भाई में यह बाद यह राजपिचर की जो हॉरर मूवीज होती थी उसकी शूटिंग यहां पर हुई भी यह शायद और आप देख सकते हैं बहार से देखो पर है होटल चेक आउट करो यार सच मेंना अजस होटल बहुत ही शांदार होटल है तो तो यार बताना है आपको कैसा अगे होटल लगा अब हम जाते वpectी होटल के अंदर और करते चेक इन तो यार चेक इन होगी है कंपलीट पर हमें मिल गई है चाबदी आरूम dzi चलते हैं रूम यार यह अपना रूम टू फाइफ फाइफ थरी एक खोलते हैं इदर की तरफ गिंकांस और इदर स्लिपर्स रखी विए अंदर तीन बंदों के सोने का जुगाड है जहां पर यार इदर की तरफ एक दो बेड इदर की तरफ टीवी लगा थोड़ा सा और एक बंदे को सोना पड़ेगा नीचे हीटर लगार का बहुत अच्छा काफी अच्छी हीटिंग और और इदर की तरफ है क्लोजट और यहां से ना वीव दिखरा भार बहुत ही अच्छा तो यार अभी हम हो चुके हैं यहां पर रेडी जैपनीस ड्रेस जैपनीस ट्रेडिशन अच्छानल ड्रेस पहने के इबरी चेक आउट करें यार सबकी अब है क्लिसो साइस थोड़ा बस अब हाई कले आर साइस बहुत छोटा है लेकिन हम लोगों के लिए फिट है परफेक्ट है भाई के लिए तो यार अभी हम जा रहे हैं इसके बाद रेस्टों में खाना खान सब्सक्राइब कापि यार इदर की तरफ से खाना स्टार्टर दर की तरफ है सालीड कॉर्νεर और इदर गी तरफ कुछ नॉन टीन लिज रख़ा कि इदर की तरफ और ठोड़ा to nN बर बूड आर बेट में फूड है कि इदर की तरफ से प्लेट्स ले और ciche अ इदर की तरफ सारा का सारा बॉल्ड खान है इसके लावा कॉफी ओफी है इसके लावा इधर की तरफ डिजर्ट रखी है और बहुत ही टीस्टी सी लग रही है डिजर्ट से पूरा भरा पड़ाई वाला कॉर्नेर तो तो यार मैंना खाना लेकर आचुका हूं बुफे से जिसमें इदर की तरफ है शकर गंदी थोड़ी सी सैलड है शूशी पास्ता कॉन बॉल्ड वेजीज है इसके लावा मोची बोलते हैं इसको किसकी होती है मेरको भी अच्छे सा आइडिया नहीं है क्रीम रोल्स है इदर की सिर्फ गालिक ब्रेड में बटर लगा के रगता है यह सब खाना था इसमें तो मैंने ले लिया थोड़ा था तो देखते हैं घाते और फिर बतातों आपको कि कैसा टेस्ट है इन सब चीजों का सारी चीज़े भा खानी बाया क्योंकि जैपनीस पोड मेरको इतरा अच्छा तो फिर इतले मैंना थोड़ी सी चीज़े इन लोगों को बाट दी मनीश भाई ने हेल्प करी खाने वाई थोड़ी सी एक बारी का यार मैंना बुफे जो लेकर आधाना वह सो कुछ कंप्लीट करने के बाद मैं लिया हूं नेक्स टाइम का खाना इधर की तरफ ना डेजर् फ्रूट्स हैं पाइनेपल और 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 पोड़े ने इधर भाई अपना खाना हो गया फिनिश तो यार खाना फिनिश होने के बाद ना अब हम जा रहे हैं ऑंसेन में पब्लिक बाद में बात लेने के लिए तो यार महां पे ना आइधिंक मैं रिकॉर्टिंग करने ही प लेंगे और फिर उसके बाद देखते आंगे का क्या प्लान होएगा तो गाई जार अभी हम आगे हैं पब्लिक बात लेके और कैसा रवाई का इस फाइनली अभी हम एक अंटा सायद हम पब्लिक बात में होके हैं बहुत रिलेक्स नेमुई नेंदारी भाग तो यार मतलब क टूटल कुल में लागे ना भाई हमें बहुत मजा है बब्लिक बात में जाने के बाद और अभी हमारा प्लान है सुने का क्योंकि ठक रखे हम बहुत ही जाद असनोबॉड में इधर उदर गिर के ना हमने मतलब जैसे तैसे कर लिया सनोबॉड लेकिन अब नहीं अब तो अ अदर शोबित और इदर सूरत थे मनीश भाई और यार सुबह उठने के बाद ना हमें ना रात में तो कुछ दिखने रहाता लिए सुबह उठने के बाद में बहुत ही अच्छा नजारा देखा इदर की तरह देखो आप पूरी स्नो पड़ी भी है यहां पर और अपने रूम करेंगे और फिर यहां से निकलने की प्लानिंग करेंगे यह यहार इदर की तरफ यहां पर ब्रेक्फास्ट लगावा ब्रेक्फ़स्ट पुफेर कि अधर की तरफ सालेड वालिट रखिया है अधर से प्लेट्स ले सकते हैं इदर की तरफ थोड़े फ्रूट्स रखे रहा योगर्ट और और थोड़े फ्रूट्स तो भाई धर हम ले आया है अपना ना ब्रेक्फ़स्ट जसमेल लीची एपल पाई फ्रेंच टोस्ट थोड़े सी फ्रेंच फ्रेंच फ्राइज और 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 इंज पिल्स इदर भाई आयां है अपना ब्रीक्फ़स्ट और शओब भी ला ह benefiting या अपना ब्रेक्फ़स्ट तो यार इदर की तरफ मह ले एंच उड्रिंक में एपल जूश करते हैं यार ब्रेक्फ़स्ट और भी हम जा रहे हैं शावर लेने के लिए नीचे ऑंसेन की तरफ और फिर उसके बाद हम चलेंगे अपने घर की तरफ वापसी तो फटा-फट जाके पहले शावर लेके आते हैं फिर करते आंगेगा यार अभी हमना रूम लॉक करके निकल चुके हैं शार लेके हम आगे ते रेडी हो गए थे फिर हमने रूम लॉक करा और यहां से निकल गए हैं अब हम जा रहे हैं अपने घर पे वापसी यार चेक आउट करवा के आगए हैं अभी हम कार के पास में समान रग दिया हमने करना भूलिया था तो यहार हम ना उपर से शॉट्स ले नहीं पाई लेकिन फोटो लिए एक तो वह मैं डाल दो हाँ बीच में आप देख लेना अब हम जा रहे हैं घर की तरफ वापसी हो और बहुत अच्छ अच्छ नजारे दिख रहे हैं तो तब तक आपना नजारों के मज़े लोग तो यहार हाइवे में चलते चलते हमें हो गए हैं दो घंटे से भी जादा और अभी एक घंटा और लगेगा हमें घर तक पहुंसते पहुंसते और पहले की सड़के बहुत जादा खाली ती ना तो हमने खींचम खींच अच्छ 120-120-130 की स्पीड में ले ली ती गाड़ी तो अभी यहां पर थोड़ी सी ट्राफिक मूविंग ट्राफिक है लेकिन हलका अलका ट्राफिक आगे तो अभी हम लिमिट में चल रहे हैं बहुत ही जादा गाड़ी की चलते हैं देखते हैं कितना ओर टाइम लगेगा एक घंटा को उतार दिया है और अब हम लोग जा रहे हैं अपने अपने घर पर तो ना इस वाली वीडियो करता है यहीं पर एंड आई होप कि ना आप सब लोगों को यह वाली वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी तो फटा फट से ना जाके कर दो सब्सक्राइब और वीडियो कर द तो फिर मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाए